नमस्कार मैं विशेक आप देख रहे हैं NBC 24 न्यूज बिहार में श्राब बंदी कानून को सफल बनाने को लेकर लगातार जद्यू एक्टिव मोड में दिख रही है इसी बीच आपको हम बता दें जद्यू ने बीते दिनों श्राब माफियाओं को पकड़ने के लिए हेलिकॉप्टर भी रवाना किया था इसी बीच आज जद्यू के बिहार परदेश अध्यक्ष उमेश कुश्वा ने साइकल मार्च निकाला था जिसमें साइकल मार्च निकालके उन्होंने साप साप कहा है कि जो श्राब बंदी कानून है उसको सही से लागू करवाएंगे हम और जल्द से जल्द श्राब मोक्त बिहार को बनाएंगे वहीं क्या कुछ कह रहे हैं बिहार परदेश अध्यक्ष जद्यू के उमेश कुश्वा पहले वो सुनें आप लोग देखिए आप देख रहे हैं कि मारे मुक्त्री नितिश्कुमार जी का जो समावेशिक विकास है हैं सम्सक्राइब करता ने के लिए यह अवियान चलाया जा रहा है data तर्डीज करतानை जी समारी नासामुक्त अव्यान बनाना है इसके लिए आज हमारे पार्टी के सच्पथिश सच्पथिव कंमali प्रप्रवेश जी ने इसाथरा को शृवाथ प्रणाम आएगा किस तरह से जो हमारे स्वास्ते में सुधर हुआ है जो घरेलुई हिंसा है उसमें जो सुधर हुआ है किस तरह से जो जिनकी जो आये खर्च कर दिया जा था जो किस तरह से दहनीए था और आज कितना सुद्र हुआ है परिबारी कहलत आर्थिक श्तिती कितना मजबूत हो रहा है यह पूरे समाज को विकास करने के लिए अभ्यान चला जा रहा है जो हमारे महत्मा गंधी जो सपना देखा था उसको मानिय मुख्वंत्री जी का जो संकल्प है संकल्प को लेकर आगे लोग बर रहे हैं तो आपने सुना लिया जदियू के बिहार, परधेस, अध्यक्ष उमेश, कुष्वाहा थे उन्होंने साफ साफ कहे लिया है जल्द से जल्द बिहार को किर्दी जो कानून आँना है उसको सफल मनाईगे क्या कुछ कहरत उमेश कुस्वाह आपने सुना है लगतार श्राब बंदी कानून को लेकर विपक्ष के लोग सवाल खड़ा करें अब देखना ये होगा ये कब तक श्राब बंदी कानून सफोल होता है उमेश कुस्वाह ने साइकल यातरा को आज रवाना किया अब देखना नहीं होगा कि श्राम्मुक्त बिहार कपतक होगा और भी तमाम खबरों के लिए बनड़ है नवीसी 24 न्यूज के साथ हमारे चाल को सब्सक्राइट करें पेज़ क्लाइट करें बहुत-बहुत धन्य बना